नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका स्वागत है कैसे हैं आप आप अपसब सही हूंगे स्वस्तूंगे जयस्तूंगे और मस्तूंगे आज मैं यह प्लांट लाई हूं इसका नाम डेफिन बाक्या है यह बहुत ही सुन्दर प्लांट है देखिए कि इंडोर प्लांट है इसको इंडोर आउट्डोर कहीं भी रखिएगा चलता है और इसकी सोयल जब आप लेंगे इसमें 40% गार्डन स्वेल 40% कोई भी आपके पास खाद अबिलेवल हो कमपोज वर्मिकमपोज या गोबर की खाद को भी आप डाल सकते हैं और 20% इसमें सेंड डाले और यह अच्छा ग्रोव करेगा और यह कितना प्यारा लग रहा है देख रहे हैं दो दो तिन तीन कलर का है वरिकेड़िट है यह तिन चार तरह का होता है और इसकी लिव्ट बड़ी बड़ी होती है देखे और जितना यह सुंदर होता है उतना ही यह खतरनागी होता है यह जहरीला प्लांट है जिसके घर में छोटे बच्चे या पपी जोगरा है तो वह नहीं रखे तो अच्छा है देखे कितना सुंदर लग रहा है और इसको दारेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है इसको दूब में रखना नहीं है क्योंकि मेरे पार दो प्लांट है मैंने कुछ दिन धूब में रखा था एक प्लांट वह मेरा बिल्कुल ही उसकी पत्तियां खराब हो चुकी है यह नीचे वाली वालकॉनी में है तो यह ठीक है इस अवा आती जाती हो जहां पर यह जो यह स्टेम्प है इसकी स्टेम्प से ही छोटी-छोटी कटिंग करके आप इसको ग्रो कर सकते हैं आराम से बहुती आसानी से ग्रो हो जाता है कटिंग से और बहुती प्लांट है देखे प्लास्टिक वाले बाथ में लगाया है वैसे प्लांट के लिए प्लास्टिक जिदेए मित्ती वाला गमला रहता है डेखे कितना एकन भी प्रेस करेंगा अगला वीडियो देखने के लिए और फ्रेंस जब आप वीडियो देखेंगे लाइक जरूर करेंगा आप भी लगाएगा बहुत आसान बहुत आसानी से ही ग्रोवता है यह वहती सुन्दर प्लांट है देखिए वाइजी टूग्रोव है इसकी केर कर एक वाटरिंग ज्यादा नहीं करनी पड़ती है इसमें कम पानी देना होता है ज्यादा पानी देंगे तो इसकी रूर्स गल जाती है इसकी पत्तियां विल्कुल बेकार हो जाती है अगले वीडियो में मिलते हैं नमस्कार बाई